Good evening all of you. EAD online classes में आप सभी लोगों का स्वागत है बेटा। आप लोग जल्दी से सेशन को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और जल्दी से लाइव हो जाइए। इसके बाद हम लोग जो है शुरुआत करते हैं। आप शीघ्र ही बेटा अपने जितने भी सारे जो है फ्रेंड्स हों, उनके ग्रुप्स हों, सारे लोगों को आप लोग फटाफट जल्दी से शीघ्र अतिशीघ्र आप लोग जो है सेशन को जो है शुरुआत करिए भाई। ठीक बेटा, चलो आप लोग जो है जैसा कि हम लोगों की ये सीरीज चल रही है mp sub engineer JE की, mp sub engineer की, जैसे कि आप लोगों को mp sub engineer JE की सीरीज यूके ट्रिपल एससी, यूके ट्रिपल एससी जेई की ये आप लोगों की सीरीज और यूपीपीएससी, यूपीपीएससी एई का जो पेपर लगा हुआ है उसके कंबाइंड क्वेश्चन आपके पुराने ईयर के पेपरों में आप लोगों को मिलेंगे बेटा। ठीक है, आप लोग फटाफट जो है आ जाइए जल्दी से, हम लोग इसके बाद फिर शुरुआत करते हैं। ठीक है, जल्दी से आइए भाई आप लोग, जल्दी से आ जाइए भाई आप लोग। ठीक, चलो चलो बेटा हम देखते हैं। हमारा ये पहला क्वेश्चन रहा आपकी स्क्रीन पे ये रहा, the score velocity of the stream is. Score velocity आपकी क्या होती है किसी भी स्ट्रीम की, बोलो भाई स्कोर वेलोसिटी आपके स्ट्रीम की क्या होती है? एवरेज वेलोसिटी होती है कि maximum velocity at any time during the year, किसी भी साल में आपकी मैक्सिमम वेलोसिटी होती है बेटा। Velocity which can move the particles of the bed material, ऐसे पार्टिकल्स, गुड इवनिंग बेटा, good evening, good evening all of you, कि velocity which can move the particles of bed material की आपकी क्या होती है, velocity at which a highway bridges is liable to be damaged, कि जो ऐसी वेलोसिटी जो आपकी हाईवे को, ब्रिज को डैमेज्ड कर दे वो वेलोसिटी होती है। बताओ भाई जल्दी से इसका आंसर बताओ। आठ बजे वाली क्लास की टाइमिंग अच्छी नहीं है, कल से मैं रिकॉर्डेड क्लासेस देखूंगा।
अच्छा, एनएचपीसी जेई सिविल में 130 मार्क आया है। चलो ठीक है बेटा। बेटा सबके हिसाब से, हर व्यक्ति के हिसाब से टाइमिंग हम एडजस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। कोई सुबह खाली है, कोई शाम को खाली है। सुबह 7 बजे लेते थे आप लोगों को, तब भी समस्याएं थी कि सर जग नहीं पाते, ठीक है। तब क्या होगा बताओ, एक लोगों के साथ थोड़ी नहीं कर सकते। तो स्कोर वेलोसिटी बेटा, कोई भी वाटर, मान लो कोई भी वाटर अगर ओपन चैनल फ्लो में बह रहा है, ये मान लो ट्रेपेजॉइडल चैनल है और ये वाटर बह रहा है, सपोज करो कि ये वाटर यहाँ पे जो आपके सेडिमेंट्स होंगे, सैंड होंगे, ये आपके होंगे, तो इसको जो वेलोसिटी, जो भी पानी जो बह रहा है, इस सेडिमेंट सैंड पार्टिकल्स को बहा के किसी दूसरे स्थान पर ले जाता है, वह बेटा आपको क्या कहलाता है, वह वेलोसिटी उस वाटर की स्कोर वेलोसिटी कहलाती है। तो velocity which can move the particles of the bed material, ऐसा पार्टिकल बेड मटेरियल के जो मूव करा सके, वह वेलोसिटी आपकी क्या कहलाती है, स्कोर वेलोसिटी कहलाती है, ठीक है। इतना आप लोग समझ लो, ठीक है। फटाफट से जो है सभी लोगों को बुला लीजिए भाई, ठीक। चलो चलते हैं नेक्स्ट। कह रहा है ब्रिज स्ट्रक्चर, कोई भी ब्रिज का स्ट्रक्चर है हैविंग अ ग्रॉस लेंथ, जिसकी ग्रॉस लेंथ क्या है बेटा, ऑफ 6 मीटर और लेस, 6 मीटर है अथवा उससे कम, between the faces of the abutment, abutment के फेस से जो आपका 6 मीटर है अथवा उससे कम है, और extreme vintage bound arise is known as, उसको क्या कहेंगे, बोलो भाई, बोलो भाई। कह रहा है कोई ब्रिज है, तो बेटा ये अगर ब्रिज है, मान लो ब्रिज के ये जो है आपके क्या है, ये आपके पायल हैं ब्रिज के, ये ठीक, ये आपके पायल हैं, और ये इसमें कोई स्लैब पड़ी है, यही तो होता है ब्रिज, ये आपके कोई स्लैब पड़ी है इसके, इसके इसमें, ठीक, ये आपकी रोड निकली है। अगर यह स्पैन, अगर यह स्पैन आपका सेंटर टू सेंटर 6 मीटर से कम अथवा उससे लेस आता है, अथवा इससे लेस आता है, तो वह ब्रिज आपका क्या कहलाता है, कलवर्ट, कलवर्ट कहलाता है। क्या कहलाता है, कलवर्ट कहलाता है। अगर इसका स्पैन प्यारे बच्चों 6 मीटर से ज्यादा हो जाता है तो आपका ये क्या कहलाता है, यह आपका ब्रिज कहलाता है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, यह आपका बी ऑप्शन के साथ इसका आंसर चला जाएगा, ठीक है। चलो चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
कह रहा है in case of a navigable river the minimum free board provided is usually, minimum free board provided is usually, river में मिनिमम फ्री बोर्ड कितना प्रोवाइड किया जाता है ये बताना है। 30 सेंटीमीटर से 45 सेंटीमीटर, 1.2 मीटर से 1.5 मीटर, 2.4 मीटर से 3 मीटर की 1 मीटर। बोलो भाई आंसर बताओ आप लोग सभी लोग, जल्दी से आंसर बताइए भाई, आप लोग सभी लोग जल्दी से आंसर बताइए, फटाफट आंसर दीजिए क्वेश्चन, फटाफट आंसर दीजिए। बोलो भाई। तीसरे का बी 1.2। बेटा देखो पहली बात तो ये समझो कि आपका ये फ्री बोर्ड क्या होता है। सपोज that ये आपकी रिवर बह रही है, ये आपकी रिवर ये बह रही है, ठीक है। अब रिवर में बेटा इसकी स्ट्रीम अप एंड डाउन होगी, तो मान लो जब इसमें फ्लड आया तो इसकी स्क्रीम इस, इसकी स्ट्रीम जो है अप एंड डाउन होती है, फ्लड के समय अप एंड डाउन होती है। जो अप एंड डाउन होती है तो वो उसका कितनी अप जाती है कितनी नीचे जाती है, वह उसका क्या कहलाती है, वह इसका फ्री बोर्ड कहलाती है, ठीक। तो ये रिवर के केस में 2.4 मीटर से 3 मीटर होती है। कितनी होती है? 2.4 मीटर से बेटा 3 मीटर आपकी फ्री बोर्ड होती है, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। NATM method of tunnelling, NATM method आपको टनलिंग का बताना है। बोलो भाई जल्दी से, बोलो भाई जल्दी से बोलो आप लोग। <clears throat> NATM method क्या होता है? सबवे कंस्ट्रक्शन के लिए, abnormal geological condition, soil at medium of shallow depth, tunnelling large section is very difficult to the ground. बताओ भाई। गुड इवनिंग बेटा, अभी गुड इवनिंग। बोलो भाई, बोलो भाई जल्दी से बोलो, आंसर बताओ भाई इसका सभी लोग। चौथे का आंसर बोलिए सभी लोग। एनएटीएम कौन सा मेथड उसका है? New American of tunnelling method. NATM को क्या कहते हैं? New American, American tunnelling method, tunnelling method, ये इसका फुल फॉर्म होता है। न्यू अमेरिकन टनलिंग मेथड में देखो ये किसके अनुसार किया जाता है? वेरी गुड बेटा, ऑल ऑफ the सब अबव सही है आपके, ठीक। सबवे कंस्ट्रक्शन के लिए भी किया जाता है, एबनॉर्मल जियोलॉजिकल कंडीशन के लिए भी होता है, soil cell medium of shallow depth, medium depth हो या सैलो डेप्थ भी के लिए भी किया जाता है। Tunnelling large section is very difficult ground. तो क्या होता है बेटा, जो टनलिंग का लार्ज सेक्शन बहुत ही डिफिकल्ट होता है उसके लिए भी आपका होता है, इसलिए आंसर आपका किसके साथ चला जाएगा, डी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। कह रहा है which of the following shape is suitable for the construction of tunnel in non cohesive soil. Non cohesive soil के लिए बेटा कौन सा शेप टनल का उपयोगी होता है, rectangular, source shoe, off shaped या सर्कुलर? बता दो भाई क्या होता है इसका आंसर, बताओ भाई, बोलो भाई। Suitable for excavating very large cross section कौन सा है बेटा, वेरी लार्ज किस कौन से शेप के लिए बात कर रहा हो? देखो सुटेबल फॉर उसके लिए होता है, नॉन कोहेसिव सॉइल के लिए सर्कुलर शेप का होता है। जो सर्कुलर शेप होता है आपका स्ट्रेस कंसंट्रेशन को कम करता है, स्ट्रेस कंसंट्रेशन को कम करता है। किसको कम करता है, जो उसमें पानी बहता है उस पानी के द्वारा जो बेड में स्ट्रेस लगता है बेटा, स्ट्रेस कंसंट्रेशन को वो क्या करता है, कम करता है। ठीक है, ये सर्कुलर शेप। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन के साथ सर्कुलर शेप में चला जाएगा। चलो वेरी गुड बेटा। कह रहा है tunnel that are made, made है मोड नहीं है, made to shortcut minor local obstacle are called. बताओ भाई क्या है, tunnel are made to shortcut minor local obstacle are called spiral tunnel, short tunnel, off spur tunnel, saddle tunnel. मतलब कह रहा है टनल आपको बिछाना है बेटा, टनल बिछाना है और टनल बिछाने के लिए आपको शॉर्टकट मतलब लेंथ आपको मान लो आपको 10 किलोमीटर टनल बिछानी है, एक ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है और इस ए और बी पॉइंट की डिस्टेंस आपको 10 किलोमीटर है, तो आपको ऐसा क्या करना है कि शॉर्टकट टनल बिछाएँ कि हमारे 10 किलोमीटर एरिया में सिंचाई भी हो जाए और हमें 10 किलोमीटर टनल बिछानी भी ना पड़े। तो उसमें ये कौन सा मेथड होता है ये बता रहा है क्वेश्चन, ये पूछ रहा है और कुछ नहीं। बताओ भाई, अगर आप स्पाइरल टनल की बात करो तो स्पाइरल टनल क्या करता है, अगर ये 10 किलोमीटर में ऐसे आप स्पाइरल की तरह बिछाओगे तो इसकी लेंथ तो भैया और बढ़ जाएगी। तो इसमें क्या होता है, ऑफ स्पुर टनल आपका शॉर्टकट मेथड होता है, किसमें, कम लेंथ में टनल बिछाने के लिए। वेरी गुड बेटा हैदर, वेरी गुड। ठीक, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की भी ओर। Which among the following is not part of sealed equipment? कौन सा इक्विपमेंट आपका सील्ड इक्विपमेंट नहीं है? Gravel tank, trailing dam, Napier car की च्यूट? बोलो भाई कौन सा आपका जो है नहीं है? आंसर बताओ भाई जल्दी से, आंसर बताइए आप लोग जल्दी से भाई, बोलिए जल्दी से आंसर इसका। तो आप लोगों का ये कौन सा है? देखो जो सील्ड के लिए सील्ड इक्विपमेंट क्या होता है कि जब आप टैंक या डैम जो है आप लोग बिछाते हो उसमें ये पार्ट यूज किया जाता है। तो ग्रेवल टैंक में भी यूज किया जाता है, ट्रेलिंग डैम में भी यूज किया जाता है, ये भी। लेकिन नेपियर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होता, नेपियर कार कोई कंस्ट्रक्शन का नाम नहीं है, यह तो जो है उस फ्लो का नाम है जब कोई फ्लो एक स्थान से दूसरे स्थान पर हाई वेलोसिटी से वियर एंड नॉच में पड़ा होगा, जो उसका शेप बनता है वो उसका नेपियर कहलाता है। ठीक, तो ये कोई कंस्ट्रक्शन का नाम नहीं है, इसलिए इसका ये जो है नेपियर कार इसका हो जाएगा। ठीक है, वेरी गुड बेटा। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है the operation are generally employed for the needle beam method. Needle beam method का ऑपरेशन आप लोगों को बताना है कि कौन सा मेथड आप लोग करते हो। Trench jack is placed on the centre line of the needle beam to support the segment. दूसरा है आपका monkey drift is driven for a short distance. तीसरा है आपका drift is widened sideway and supported by lagging segment. The roof of the monkey drift is supported by lagging. The needle beam is slow. देखो निडल बीम मेथड में आप लोग क्या करते हो, निडल बीम मेथड में किसी भी रोड कंस्ट्रक्शन का, निडल बीम मेथड में किसी भी रोड कंस्ट्रक्शन का जो आप बहुत ही आसानी से फ्यू मिनट में उसकी रूफ को कंस्ट्रक्शन कर सकते हो, वह मेथड आपका क्या कहलाता है, वह मेथड आपका निडल बीम मेथड कहलाता है। तो इसमें उसका जो है ऑर्डर लगाना है कि सबसे पहले उसमें क्या करते हैं, ऑर्डर लगाना है कि सबसे पहले उसमें क्या करते हैं। देखो सबसे पहले इसका ऑर्डर किसके साथ जाएगा, इसका ऑर्डर जल्दी से पढ़ो। चलो देखो इसका ऑर्डर जो होगा बेटा आपका सी नंबर के साथ देखो जाएगा। सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले मंकी ड्रिफ्ट, मंकी के ड्रिफ्ट के आकार का एक ड्राइवन शॉर्ट डिस्टेंस में उसको खोदते हैं, पहला नंबर। जो दूसरा नंबर उसमें करते हैं, दूसरा नंबर क्या करते हैं, needle beam is slowly skidded forward into the monkey drift. एक निडल बीम होती है, ठीक है, वो <clears throat> किसमें, ये आपका एक्सपेरिमेंटल है हाईवे डिजाइन का।
इलेक्ट्रिकल में हूं, क्या संघर्ष बैच ले सकते हैं? क्यों नहीं ले सकते बेटा, बिल्कुल ले सकते हो आप, बिल्कुल ले सकते हो। ये आपका संघर्ष बैच 15 तारीख से आप लोगों का लॉन्च हो जा हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल ले सकते हो, इसमें ऑफर भी है। और आप लोगों के लिए बता दें, जो EAD जो है, पूरी EAD फैमिली ने जो mp sub engineer के लिए भारी भरकम वैकेंसी आई हुई है, समझ लो कि ये 2022 के इतिहास में इत-, इससे बड़ी वैकेंसी आपको देखने को नहीं मिलेगी। पहली बात तो इससे बड़ी वैकेंसी, अगर आप इस वैकेंसी में सिलेक्शन लेना भूल गए तो ये समझ लो चूक गए। अगर थोड़ा सा भी, कहते हैं ना कि डाल का चूका बंदर जो होता है उसको केवल क्या मिलता है, उसको जो है मौत उसकी निश्चित होती है। तो अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो तो mp sub engineer के लिए आप लोग जितनी जल्दी हो सके, अगर आप में पढ़ने की क्षमता हो, पढ़ने की क्षमता हो, 8 घंटे 9 घंटे बैठ अगर आप सकते हो क्लास में, अगर आप 8 घंटे 9 घंटे क्लास में बैठ सकते हो तो जितनी जल्दी हो सके आपकी क्लासेस आपकी स्टार्ट हो चुकी हैं, आप लोग जल्दी से जल्द, जल्द से जल्द इस कोर्स को अप्लाई कर लें। और इसमें कल सुबह 6 बजे से मैराथन सेशन जो है शुरू हो रहा है। आप लोगों को कल से जो है 6 बजे से सारे ब्रांचों की मैराथन मिलेंगी आपको सब्जेक्ट वाइज। तो आप लोग जैसे मेरी मैराथन सुबह 6 बजे है, आप लोग जुड़ना ना भूलिएगा प्लीज, ठीक है। चलो चलते हैं अपने टारगेट की ओर। तो <clears throat> ये जो है आपका बी ऑप्शन हो गया। तीसरे में कहते हैं निडल बीम is slowly, पहला जब मंकी ड्रिफ्ट में काट दिया आपने तो इसके बाद निडल बीम की स्लोली स्किड कर देते हैं इन फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ठीक। तीसरा आपका आता है, नहीं बेटा ये जो है ये होगा ना डी, दूसरा ये होगा, तीसरा ये होगा। Roof of the monkey drift is supported by lagging दूसरा, और तीसरा आपका हो जाएगा ये, और चौथा क्या हो जाएगा आपका ए और ये सी, ठीक है। इसमें आप लोग मिला के इसको कर लोगे निडल बीम मेथड। तो निडल बीम मेथड से आप लोग ये ध्यान रखोगे कि निडल बीम मेथड से इंस्टेंटली किसी भी सॉइल की जो आप लोग रोड कंस्ट्रक्शन में बिछाते हो उसका सरफेस जो आप जो है डिजाइन करते हो इंस्टेंटली डिजाइन हो जाता है। चलो इतनी चीज याद रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्लास को बेटा जल्द ज्यादा से ज्यादा जो है लाइक एंड शेयर आप लोग करते रहो। चलो, which of the following is a series health issue in case of workers involved in tunneling। कह रहा है बेटा कि जो भी मजदूर हैं आपके टनलिंग में, टनल जहां पे बनती है उसमें काम कर रहे हैं, तो उनको कौन सी बीमारी हो सकती है, हो जाती है? न्यूमोनिया हो जाता है, डीफनेस हो जाता है मतलब बहरे हो जाते हैं, सिलिकोसिस हो जाता है कि जॉइंडिस हो जाता है। बताओ भाई कौन सी बीमारी उनको हो जाती है?
तो अब उसमें कौन सी बीमारी बेटा, जो टनल में मजदूर काम करते हैं टनल बनाने में, तो उसमें डस्ट उड़ती है, डस्ट, और वो डस्ट जाके अंदर फेफड़ों में बैठ जाती है और उस फेफड़ों के द्वारा जो बीमारी होती है उस बीमारी का नाम होता है सिलिकोसिस। उस बीमारी का नाम क्या होता है बेटा? सिलिकोसिस। ठीक है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है the amount of fresh air, amount of fresh air, शुद्ध air required to maintain ventilation of workers inside the tunnel should be. कह रहा है कि जो टनल में, अब जैसे टनल है, मान लो ये टनल है बन रही है, ठीक है, inside the required maintain the ventilation of worker inside should be, तो फ्रेश एयर कितनी आवश्यकता होती है इस टनल में जो उड़ रहा है, उस फ्रेश एयर की क्वांटिटी आप लोगों को बतानी है। बताओ भाई जल्दी से आंसर दो इसका, जल्दी से। तो जो फ्रेश एयर की क्वांटिटी होती है बेटा, यह इसकी क्वांटिटी होती है 6 से 14 मीटर क्यूब पर मिनट। कितनी होती है? 6 से 14 मीटर क्यूब पर मिनट। ठीक है, इस चीज को याद रखना। ठीक है, ये आपका एग्जैक्ट वैल्यू है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट कह रहा है method used to control the amount of dust where use of water which while driving drilling may be impracticable or undesirable। ठीक है, method used to control the amount of dust where use of water drilling may be impracticable। कह रहा है बेटा कि अगर कहीं पे देखो क्या करते हैं, कहीं भी अगर आपकी एयर, एयर उड़ रही है, धूल उड़ रही है, तो आप लोग क्या करते हो, पानी का छिड़काव कर देते हो कि आपके गर्मियों के दिन में धूल ना उड़े। उसी प्रकार जो मजदूर टनल में काम कर रहे हैं, कह रहा है वहां पे पानी नहीं है, पानी की मात्रा कम है, इम्प्रैक्टिकेबल है, तो अनडिजायरेबल है, तो आपका कौन सा मेथड यूज किया जाएगा? Dry system, vacuum hood method, control system की एब्जॉर्प्शन सिस्टम? ये आपका क्वेश्चन कह रहा है। बताओ भाई आंसर, आंसर बताओ, बोलो भाई। तो जहां पे वा, आपका वायु की मात्रा कम हो, जो फ्रेश एयर ना हो, तो वहां पे क्या करते हैं बेटा कि वहां पे एक वैक्यूम सिस्टम हमारा लगा होता है। तो वैक्यूम सिस्टम क्या कर सकता है, जो आपकी ड्राई जो है वो सैंडी एयर होती है या मडी एयर होती है, उसको जो पार्टिकल्स उसमें होते हैं उसको सक कर लेता है और एयर को जो है क्या कर देता है, प्योरीफाई कर देता है। वहां पे काम करना आसान हो जाता है। तो क्या होगा इसका आंसर? वैक्यूम हुड सिस्टम वहां पे लगा देते हैं अगर जाके आपका पानी की वैल्यू कम हो गई। ठीक है बेटा, चलते हैं आगे।
द कह रहा है compressed air, compressed air tunnelling, the amount of air required per minute per metre square of face area. Compressed air में अभी मैंने बताया है ये क्वेश्चन, अभी इसकी रेंज बताई है कि कह रहा है compressed air tunnelling the amount of air required, कितनी एयर की रिक्वायरमेंट होती है आपको पर मिनट पर मीटर स्क्वायर में। बोलो भाई, तो आपको 6 मीटर क्यूब से 14 मीटर क्यूब मैंने बताया है, तो कितना हो गया मिनिमम 6 मीटर क्यूब पर मिनट पर मीटर स्क्वायर आपको एयर की आवश्यकता हो जाएगी। बोलो भाई, क्लास को आप लोग बिल्कुल भी लाइक एंड शेयर नहीं कर रहे हो, ठीक। चलो, कह रहा है correct pair showing percentage of total solid in cow dung and night solid. बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। कह रहा है कि काउ डंग ये क्या होता है, गाय का गोबर, ठीक है। तो काउ डंग में कितना परसेंट सॉलिड है और नाइट सॉइल में कितना परसेंट पार्टिकल के सॉलिड होते हैं, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसका आंसर आप लोगों को बताना है, कितने परसेंट होते हैं, बताओ भाई जल्दी से, बोलो आंसर बोलो। तो ये आप लोगों को पता है कि जो काउ डंग में 18 से 25% सॉलिड पार्टिकल्स मिलते हैं, वहीं नाइट सॉइल में 11 से 25% आपको क्या मिलते हैं, सॉलिड पार्टिकल मिलते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, इसका ऑप्शन सी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। आप कहोगे गुरुजी क्या क्या पढ़ाते हो आप, ठीक है। <clears throat> अब ये भी दिन आ गए कि काउ डंग में हम सॉलिड पार्टिकल भी पता करें, क्यों? नाइट सॉइल, नाइट सॉइल बेटा एक ऐसी सॉइल होती है, ब्लैकिश सॉइल होती है, जिसमें क्या मिलता है आपको, इसमें सॉलिड पार्टिकल्स, ब्लैकिश सॉइल को क्या कहते हैं, नाइट सॉइल कहते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं ये, which of the following pair is not correctly match, कौन सा पेयर करेक्टली मैच नहीं है भैया? Dead dead end system Hardy cross method से, भैया dead end system Hardy cross method से निकालते हो। Residual pressure at ferrule point in the rural area 5 metre, ये तो बिल्कुल सही है भाई। 5 एरिया के लिए फेरुल प्रेशर कितना होता है रूरल एरिया के लिए, 5 मीटर होता है। डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वायर के लिए सेंट्रल लोकेशन करते हैं, ये भी सही है। ग्रिड आयरन सिस्टम के लिए मोर नंबर ऑफ वेव चाहिए, बिल्कुल ठीक है। इसका ऑप्शन क्या, इसका मतलब हार्डी डेड एंड सिस्टम जो होता है हार्डी क्रॉस मेथड में यूज नहीं किया जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपको, इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Consider the following statement pertaining to source of supply. Source of supply क्या होती है? Ground water has low organic content and high dissolved oxygen. Lake water content at bottom has silt and bacteria. ठीक, रिवर, क्या लेक वाटर में सिल्ट एंड बैक्टीरिया होता है? River water in floods have low dissolved oxygen and colour. तो आपका कौन सा ऑप्शन इसमें सही है बताओ? ग्राउंड वाटर में, लेक वाटर में कि रिवर में? आपका कौन सा ऑप्शन कह रहा है? जल्दी से बताओ भाई आंसर, इसका आंसर बताओ भाई। ठीक है, देखो ground water has low organic content and high dissolved oxygen. पहली बात तो इसमें डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो होती है इसमें क्या होती है? हाई डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन नहीं होती। ठीक है, lake water at bottom has silt and bacteria, बिल्कुल सही बात है। जो आपकी झील का पानी होता है, झील में, लेक में, उसमें सिल्ट एंड बैक्टीरिया पाया जाता है। इसका मतलब ये ऑप्शन बी ऑप्शन आपका सही हो गया। ठीक है, ये आपका सही हो गया। ठीक, चलो चलें आगे, चलें नहीं बेटा राजकुमार क्वेश्चन को ढंग से बेटा एक बार पढ़ा करो, ठीक है, तुक्का मत लगाया करो, तुक्के में सिलेक्शन नहीं होगा। कह रहा है एज पर I S 1055, ये कोड भी याद रखना है आपको। Acceptable limit of chloride milligram per litre for drinking water. Drinking water के लिए एक्सेप्टेबल लिमिट कितनी होती है क्लोराइड की? क्लोराइड की आप लोगों को बेटा एक्सेप्टेबल लिमिट बताना है ड्रिंकिंग वाटर के लिए। बोलो भाई, तो ड्रिंकिंग वाटर के लिए क्लोराइड की एक्सेप्टेबल लिमिट कितनी होती है? कितना ज्यादा हमारा क्लोराइड, कितना क्लोराइड प्रेजेंट होना चाहिए वाटर में, अगर उसके बाद अगर उससे ज्यादा है तो वो वाटर हमारा पीने योग्य नहीं होगा। तो इसकी लिमिट होती है 250 मिलीग्राम पर लीटर, ये याद रखना। कितनी होगी? 250 मिलीग्राम पर लीटर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो, activated sludge process is an, activated sludge process क्या होता है? Aerobic attached growth system, anaerobic attached growth system, anaerobic suspended growth system कि एरोबिक सस्पेंडेड सिस्टम। बताओ भाई एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस में क्या होता है? Aerobic attached, anaerobic attached, anaerobic suspended growth system कि एरोबिक सस्पेंडेड सिस्टम। बताओ भाई क्या होता है, बोलो।
हाँ बेटा 250 मिलीग्राम पर लीटर होता है। तो जो आपके एक्टिवेटेड है, एक्टिवेटेड का मतलब क्या है, उसमें ऑक्सीजन की प्रेजेंस होगी, तो ये क्या होगा, एरोबिक सस्पेंडेड मटेरियल। जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है वो क्या होता है, in the presence of oxygen, in the presence of oxygen, presence of oxygen, presence of oxygen. तो ये आपका क्या होगा, यह आपका बेटा हो जाएगा एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस। ठीक है, इस चीज को याद रखना है। चलो चलते हैं नेक्स्ट। कह रहा है BOD of waste water sample after 5 days incubation at 20 degree centigrade is 100 milligram per litre. Deoxygenation, uh, deoxygenating rate constant 20 degree centigrade is 0.01 per day. Ultimate BOD, तो BOD 5 आपका क्या होता है, BOD 5, BOD 5 दिन का BOD, BOD 5, 5 दिन की क्या होती है, बोलो भाई ये क्या होती है, इसका formula BOD U, BOD U 1 minus ten to power K into zero point five, कितना दिए के टी, टी कितना होता है zero point five, five K five, zero point ये 5 दिन के लिए निकालना है। अब बीओडी आपका 5 दिन का कितना दिए है, 100 मिलीग्राम पर लीटर दिए है, ये कितना दिए है 100। ठीक, बीओडी यू आपका अल्टीमेट बीओडी आपको निकालनी है, 1 minus ten to, ten to power deoxygenation constant constant कितना दिए है 0.1, 0.1 इंटू 5 डे बीओजी आपका ये हो गया। यहां से आप लोग बीओडी यू की वैल्यू निकाल लो, बीओडी अल्टीमेट बीओडी ये आप लोग फाइंड आउट कर लो और इसका आंसर बताओ कितना आएगा, इसका आंसर बताओ कितना आएगा भाई, बोलो जल्दी से आंसर, बोलो जल्दी से आप लोग कैलकुलेट करके इसका अल्टीमेट बीओडी का आंसर बताओ, बोलो भाई, बोलो भाई अल्टीमेट बीओडी का आंसर बताओ। कोई कै-, बताई कैलकुलेट किसी को नहीं करना है, सब जो है केवल बैठे हैं मस्ती में। 146.25 की गुरुजी तो बताएंगे बताएंगे अच्छा आंसर। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following is the purpose of providing surge tank in pipeline carrying water? तो सर्ज टैंक आपका क्या होगा, क्या प्रोवाइड करता है? To store water, increase pressure in the pipe, to store overflowing water, to protect the pipe against water hammer. तो बेटा आपका सर्ज टैंक का मतलब क्या है, जैसे ही वॉल आप क्लोज करते हो, ये मान लो ये आपका क्या है, वाटर भरा है डाउन लेवल में, यहाँ पे आपने एक पाइप लगाया है, ठीक, ये ये आपका एक पाइप है, ये यहाँ से वाटर आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे आप एक दूसरा टैंक बना के ये आपको यहाँ पे कर देते हो। क्यों लगा देते हो? जैसे ही आप यहाँ का ये वॉल्व जो क्लोज करोगे, सडनली ये पा-, पाइप आ रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज कर जाता है, प्रेशर आपका इंक्रीज कर जाएगा। इस प्रेशर को रिड्यूस करने के लिए यहाँ पे सर्ज टैंक लगा देते हैं ताकि ये पानी यहाँ से इसमें चढ़ जाए और इसमें भर जाए और ये पाइप जो है क्या हो, अगेंस्ट वाटर हैमर को रोक सके, प्रोटेक्ट कर सके। तो protect the pipeline against water hammer, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, समझ में आ रहा है? <clears throat> हाँ बेटा ठीक, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। An upper, apparatus used to connect high level branch sewer to low level sewer is. High level branch sewer से लो लेवल ब्रांच सीवर में आप लोग क्या कनेक्ट करते हो बताओ भाई? Manhole, drop manhole, inverted siphon, catch basin, क्या कनेक्ट करते हो बोलो जल्दी से, बोलो भाई। तो इसमें देखो जो ब्रांच सीवर होता है, अगर उसकी हाइट ब्रांच सीवर में अगर उसकी हाइट ग्रेटर देन हो जाती है जी किससे, 0.6 मीटर से, ठीक है, ब्रांच सीवर की हाइट अगर ग्रेटर देन हो 0.6 मीटर में, तो इसमें क्या करते हैं, मैन होल आप प्रोवाइड करते हो, ठीक है। यहाँ पे क्या प्रोवाइड करोगे, मैन होल प्रोवाइड करोगे, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Maximum tolerance in over overall length of 20 meter in and 30 meter metric should be respectively. 20 metre और 30 मीटर मीट्रिक चैन में कौन सा जो है आपका टॉलरेंस होता है बताओ भाई, कितना टॉलरेंस होता है 20 मीटर और 30 मीट्रिक आपके चैन में, बोलिए भाई आप लोग। वेरी गुड भाई हैदर, वेरी गुड, ठीक। तो प्लस माइनस 20 मीटर में प्लस माइनस फाइव एम एम और 30 मीटर में 20 मीटर में आपका कितना होता है, प्लस माइनस फाइव एम एम का टॉलरेंस होता है। और 30 मीटर चैन में आपको कितना होता है, यह आपका बेटा होता है प्लस माइनस एट एम एम का टॉलरेंस इसमें पाया जाता है, जो क्या कहलाता है, वेरिएशन कहलाता है लेंथ का, ठीक है। चलो चलते हैं। कह रहा है closed contour lines lines one higher value contour inside represents. जब कहीं पे ये बताओ, जब कहीं पे वन हायर वैल्यू ऐसा कंटूर आपको मिल जाए, ऐसा कहीं कंटूर मिल जाए, तो वन हायर वैल्यू किसको रिप्रेजेंट करता है? ये देखो, एक अगर आपकी हायर वैल्यू मिलती है तो आपके ये हिल को रिप्रेजेंट करता है। किसको करेगा?
हिल को आपको रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, समझ गए, ये क्या होगा आपका, हिल हो जाएगा। ठीक है, ये, और इसका कंटूर जब डिसाइड करोगे तो ये पॉइंट इसका कंटूर में इसके पॉइंट की वेरिएशन जो है यहाँ पे लिख लोगे, और ये आपको यहाँ से इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन, ये आपका जिस पॉइंट पे होगा यहाँ से कंटूर ड्रॉ कर लोगे जो भी आपका। ठीक है, समझ गए। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The line joining of equal dip are called, कह रहा है दो कोई लाइन है जो ज्वाइनिंग हो रही है जिसकी डिप वैल्यू क्या है, इक्वल है, तो वह लाइन कौन सी कहलाती है? डिप वैल्यू, डिप वैल्यू क्या होती है? जब कोई, अ, डिप वैल्यू क्या होती है, जब कोई आप जो है, अ, क्या लेते हो, मैग्नेट लेते हो, तो उसको क्या पृथ्वी के समीप ले जाते हो तो वो क्या है, अपनी पोजीशन से टिल्ट कर जाता है और वो पोजीशन आपकी डिप कहलाती है। ठीक, तो डिप आर कॉल्ड कौन सी लाइन होती है? Aclinic line, isogenic line, agonic line की आइसोक्लाइनिक लाइन, कौन सी लाइन होती है बताओ भाई जल्दी से बोलो। तो जब कोई दो लाइनें पॉइंट्स इक्वल डिप में हो तो वह लाइन क्या कहलाती है आपकी, आइसोक्लाइनिक लाइन कहलाती है। दो लाइनें जिनकी बीच में आपको क्या है, इक्वल डिप में हो तो वो लाइनें आपकी बेटा आइसोक्लाइनिक लाइन कहलाती हैं। कह रहा है magnetic bearing of the sun, देखो मैग्नेटिक बीरिंग आपको निकालनी है। कह रहा है ये नॉर्थ है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। अब इसमें कह रहा है magnetic bearing of the sun at noon is 178 degree. अब क्या कह रहा है मैग्नेटिक बेरिंग, ये ट्रू नॉर्थ है, ट्रू नॉर्थ है। अब मैं मैग्नेटिक नॉर्थ यहां से ड्रा करूंगा, ये, ये क्या है आपका मैग्नेटिक नॉर्थ। अब यहां से कह रहा है ट्रू, अ, सूर्य में दोपहर के समय ये एंगल कह रहा है 178 डिग्री है, ये एंगल क्या है 178 डिग्री। ठीक है, तो कह रहा है magnetic declination at the pole, pole मतलब नॉर्थ साइड में कितना, तो ये पूरा 180 होता है बेटा, तो ये कितना हो गया, यह आपका 2 डिग्री हो गया। तो कहाँ की ओर झुक रहा है, 2 डिग्री ईस्ट की ओर झुक रहा है, ये क्या हो जाएगा 2 डिग्री ईस्ट हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन किसके साथ चला जाएगा, इसका ऑप्शन आपका बी नंबर के साथ चला जाएगा। ठीक है, बताओ। चलो भाई देखो next question, if the lower clamp is tightened, कह रहा है लोअर क्लैंप आपको टाइटेंड कर देना है, and the upper clamp is loosened, और अपर क्लैंप को लूज कर देना है, तो थियोडोलाइट वो मे बी टर्न्ड, थियोडोलाइट कैसी होगी, with a relative motion between vernier and graduated scale of the lower plate, without a relative motion between vernier and graduated scale of the lower plate, both A and B about, about the horizontal axis। बताओ भाई आंसर बताओ इसका, आंसर बताइए आप लोग इसका भाई। तो ये क्या कह रहा है, जब आपका लोअर क्लैंप इज टाइटेंड कर दिया जाता है, ये थियोडोलाइट में याद हो अगर आपको, और अपर क्लैंप को लूज कर दिया जाता है, तो उसमें क्या होता है, जो रिलेटिव मोशन होता है, ये आपका आंसर होगा, with a relative motion between vertical and graduated scale of the lower plate, with a relative motion between vernier graduated scale of the lower plate. इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, वन फर्स्ट नंबर के साथ चला जाएगा। सेशन को बेटा लाइक एंड शेयर भी करते रहो, जितने लोग होंगे थोड़ा सा अच्छा लगेगा। Total station is used for, total station में किसके लिए प्रयोग किया जाता है? Remote object height of the determination, stabilising horizontal control, stabilising vertical control की all of the above. Total station is used for, किसके लिए टोटल स्टेशन यूज किया जाता है भाई बताओ, बोलो भाई आंसर बोलो। तो भैया टोटल स्टेशन क्या होता है? टोटल स्टेशन एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको जिस स्टेशन पे, जिस स्टेशन पे सर्वे करना होता है उसके जो है आप जो है नियर अबाउट लेके करते हो, इसके टाइम ट्राइएंगुलेशन मेथड में यूज होता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, remote object height of the determination, height भी निकालते हैं उसकी, उसको और क्या निकालते हो आप लोग इसको, ठीक। और उसके बाद स्टेबलाइजिंग हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट भी डिसाइड करते हो, स्टेबलाइजिंग वर्टिकल कंट्रोल पॉइंट, इसका मतलब सारे आपके आंसर ये सही हो जाएंगे, ठीक है। चलो वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ठीक। चलो sensitivity is of a level tube increases, sensitivity अगर लेवल ट्यूब की इंक्रीज करती है तो increase in the radius of the curvature of the bubble tube, तो उसकी रेडियस इंक्रीज करती है। Smoothness of finish of the inner surface of the bubble tube, कौन सा है सही बताओ भाई, आंसर बताओ इसका। अगर किसी बबल ट्यूब की आप लोगों को क्या है कि सेंसिटिविटी इंक्रीज कर जाए, सेंसिटिविटी इंक्रीज कर जाए तो आपकी क्या है, देखो देखो सेंसिटिविटी इंक्रीज करने का मतलब क्या है, उसका रेडियस भी बढ़ जाता है, बिल्कुल सही बात है। उस जो है जो आप लोग जैसे आप लोग सेंसिटिविटी किसमें, जैसे डंपी लेवल यूज करते हो लेवलिंग करने के लिए, उसमें यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसके दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, ठीक है। ये smoothness of inner surface of the bubble.
कह रहा है if the intercept of vertical staff is observed as 0.75 metre, ठीक है मान लिया हमने। For a tacheometer with a line of sight horizontal fitted with anallactic lens, the horizontal distance between the tacheometer, तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस निकालना है तो horizontal distance d is equals to क्या होता है, के एस प्लस सी, ये होता है। अब कह रहा है इसमें d is equal to K S plus C anallactic lens कह रहा है, तो एनालैक्टिक लेंस में बेटा अगर आपका कहीं एनालैक्टिक लेंस की बात करें तो एनालैक्टिक लेंस में आपकी सी की वैल्यू जीरो हो जाती है, ठीक है। ये तो अब स्टाफ इंटरसेप्ट आपको क्या कहा है, staff intercept is equal to क्या है, 0.75, और इसमें मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट कितना होता है, के की वैल्यू 100, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी 75 मीटर हो जाएगी। कहाँ दिए है, सी ऑप्शन आपका दिए है 75 मीटर, ठीक है, वेरी गुड बेटा। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Freud transition curve, Freud transition curve आप लोग क्या निकालते हो बताओ भाई, cubic spiral, cubic parabola, Bernoulli lemniscate की इलिप्स, क्या निकालते हो आप लोग? फ्रॉड्स ट्रांजिशन कर्व इज क्या निकालते हो? Cubic parabola, spiral, cubic parabola, Bernoulli's lemni, lemniscate की इलिप्स, क्या निकालते हो? हाँ बेटा हैदर बिल्कुल सही है, ठीक है। एनालैक्टिक लेंस के लिए आपकी सी की वैल्यू जीरो हो जाती है। तो फ्रॉड्स ट्रांजिशन कर्व में इसका शेप होता है क्यूबिक पैराबोला होता है, याद रखना कि फ्रॉड्स ट्रांजिशन कर्व का शेप कैसा होता है, आपका क्यूबिक पैराबोला होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Triangulation, triangulation selected close to the main station, close to the main station मतलब जहां पे आपको ट्रायंगुलेशन करना है वहां पे आपको, आपको इंस्ट्रूमेंट को रख दिया जाता है उसके near about. Avoiding intervening obstruction is called, तो उसका उस, अ, ऑब्स्ट्रक्शन को क्या कहते हैं, tie station, eccentric station, pivot station की सैटेलाइट स्टेशन। बताओ भाई जल्दी से आंसर बताओ इसका जल्दी से, आप लोग आंसर बताओ, बताओ भाई। जो ट्राइंगुलेशन आपको जो, जो कहाँ कहे से करते हो ट्राइंगुलेशन, अभी लास्ट क्वेश्चन यही था कि किस मेथड से करते हो, सैटेलाइट से, ये आपको सैटेलाइट से करते हो। इसके पहले वाला भी क्वेश्चन यही था, उसमें घुमाया था क्वेश्चन को, और तो ये क्या हो जाएगा, सैटेलाइट स्टेशन, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
कह रहा है owner of a building required पंद्रह हजार dollar to repair his building. कह रहा है कोई भी ऑनर है जो मालिक है अपनी बिल्डिंग का, पंद्रह हजार रुपए मेंटेनेंस में आफ्टर, अ, खर्च करता है, आफ्टर पांच साल में, पांच साल बाद। What sum should be, what sum should be owner have to invest now in order to receive, to receive required amount of money at a rate of compound interest आठ परसेंट। बोलो भाई, इसका ये जो है आपको बताना है। तीसवें का डी क्या हुआ, गलत गड़बड़ है क्या आंसर, क्या दिक्कत है बेटा, तीसवें में क्या दिक्कत है? सही तो लगा है, सैटेलाइट ट्रायंगुलेशन सैटेलाइट मेथड से करते हैं, क्या प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है, सही तो है बेटा। बोलो भाई इसका आंसर बताओ। कोई भी ऑनर है वो करता है पंद्रह हजार रुपए करता है, तो क्या क्या होगा, तो इसमें क्या पूछ रहा है, ए क्या होता है मिश्र धन का फॉर्मूला किसी को याद है, मैथ पढ़ी है? बोलो भाई। A is equals to, A is equals to P one plus R to power N, one plus R to power N. तो ये आपका ये P निकालना है, तो इसके लिए मिश्रधन कैलकुलेट करना पहले, पंद्रह हजार उसकी मेंटेनेंस है, इसके लिए मिश्रधन क्या होगा, ये आप लोगों के लिए टास्क है, ठीक। ये इसका लो है, इसका मिश्रधन निकालना और P की R की वैल्यू आप लोगों को कितना दिए है, जीरो पॉइंट एट परसेंट, ठीक। समय भी आपको पांच साल दिए है एन, इस फॉर्मूले से निकाल लो, जो भी आएगा आपका आंसर आएगा, जो भी आएगा आपका आंसर आएगा, ठीक है। किस आंसर की पूछ रहे हो बेटा, कौन सा आंसर होगा, किसकी पूछ रहे हो, कौन से क्वेश्चन की बात पूछ रहे हो? चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको कर लोगे, ठीक है। चलो कुछ नहीं है, वैल्यू रख के कैलकुलेट कर लेना। While writing specification, the following principle shall be adopted. कौन सा प्रिंसिपल अडॉप्ट करना है बताओ? Description of material, workmanship, tools and plants, protection of new work, clause of the specification की एक्सप्रेशन। बताओ भाई। While writing specification, specification आपके, स्पेसिफिकेशन आपके, आपके कितने दो प्रकार के होते हैं, एक आपका जनरल स्पेसिफिकेशन, एक आपका जनरल स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन और आप एक आपका क्या होता है बेटा, डिटेल्ड स्पेसिफिकेशन। जब किसी प्रोजेक्ट को आप जो है क्या करते हो, डिटेल्ड, डिटेल्ड स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन, ठीक है। जब किसी प्रोजेक्ट को करते हो आप लोग, तो प्रोजेक्ट करने में क्या होता है, प्रोजेक्ट करने में दो प्रकार के स्पेसिफिकेशन, तो इस जनरल स्पेसिफिकेशन तो जनरल चीजों को आपको बता दे, वो आपका जनरल, जैसे आपने बताया कि कंक्रीट का घर बनाना है मुझको, ब्रिक की वॉल करनी है, ये आपकी जनरल स्पेसिफिकेशन हो गया। अब आपको डिटेल स्पेसिफिकेशन ये बताना है कि बता दिया जाए कि मुझको इतने स्क्वायर फुट, इतने सरिया, इतना सीमेंट ये लगाना है, फिर कंक्रीट की वॉल बनानी है, तो ये डिटेल स्पेसिफिकेशन आपका हो गया। इसका मतलब क्या है, डिस्क्रिप्शन ऑफ मटेरियल बताना बिल्कुल सही है। वर्कमैनशिप, टूल एंड प्लांट, जो भी कितने मजदूर कार्य कर रहे हैं, कितने मशीनें लगी हैं, कितने प्लांट्स लगे हैं, बिल्कुल सही है। Protection of new work, new work के लिए आपने क्या सुरक्षा दी है, क्लॉज ऑफ द स्पेसिफिकेशन क्या है, एक्सप्रेशन, इसका मतलब क्या है, इसके सारे सही हैं, एक दो तीन चार पांच, बी नंबर के साथ इसका आंसर चला जाएगा। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Purpose of rate analysis, rate analysis का बेटा पर्पज क्या होता है, to determine the current rate per unit of an item of the at the locality, to examine the viability of rate offered by contractor, to calculate the quantity of material, ये ऑफ है बेटा, वो नहीं है, of material and labour strength requirement of the project planning, to fix the labour contract rates. बताओ भाई क्या आंसर इसका सही होगा, आंसर बताओ इसका जल्दी से, बोलो भाई। भैया पर्पज ऑफ रेट, किसी भी आप कहीं का भी रेट निकालते हो उसका पर्पज क्या होता है, डिटरमाइन द करंट रेट, जो उसका मूल्य जो है वर्तमान की लागत क्या है उस आइटम की। मान लो आपने बिल बनाया कि सीमेंट का बैग छह महीने पहले आपका दो सौ अस्सी रुपए पर बैग था, लेकिन छह महीने बाद जब आपका काम शुरू हुआ तो ये बैग आपका तीन सौ बीस रुपए पर बैग हो गया। तो इसका मतलब क्या है, करंट रेट आपको मालूम होना चाहिए। एग्जामिन द वायबिलिटी, वाया मतलब मौखिक rate of offered by contractor. आपने कॉन्ट्रैक्टर ने कह दिया कि आप लोगों को क्या हुआ बेटा, मुख से कह दिया, मौखिक रूप से कह दिया कि आपको इतना रेट लगेगा, तो आपको उसकी जांच पड़ताल करनी चाहिए कि क्या इस कॉन्ट्रैक्टर में, इस वर्क में हमारा इतना रुपया लगेगा कि नहीं लगेगा। Calculate the quantity of material and labour strength requirement of project planning. आपको उस मटेरियल की लेबर स्ट्रेंथ या उसकी प्रोजेक्ट प्लानिंग को भी जांच पड़ताल करनी चाहिए। फिक्स लेबर कॉन्ट्रैक्ट रेट, और जो labour fix rate contract rate पे काम कर रही है उसको भी आप लोगों को जांच पड़ताल करनी चाहिए। इसका मतलब एक दो तीन चार चार, चारों ऑप्शन सही हैं। इसका आंसर किसके साथ चला जाएगा, डी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
The usual practice of bending of bar near support is at an angle. बताओ भाई, यूजुअल प्रैक्टिस ऑफ बेंडिंग, भैया ये आपका ये है, मान लो ये कह रहा है कि ये आपकी कोई बीम है, ठीक है, ये बीम है, और यहाँ पे, यहाँ पे आपकी ये ऐसे रीइंफोर्समेंट पड़ी है, ठीक है, ऐसे रीइंफोर्समेंट पड़ी है, ये आपका क्या है, ये आपके क्या होंगे, ये आपके शियर, शियर रीइंफोर्समेंट होगी। तो इसकी बेंडिंग कितनी होती है, तो ये एंगल बेटा कितना होता है इसका, ये एंगल आपका कितना होता है, ये एंगल आपका 45 डिग्री होता है नियर एट दी सपोर्ट। इतना तो आपको मालूम ही है। चलो चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो, painting corrugated steel sheet surface shall be measured flat, measured flat and the area worked out shall be increased by. कह रहा है कि किसी में, किसी में आपको पेंटिंग करना है कॉरुगेटेड स्टील शीट में, सरफेस शैल बी मेजर्ड, तो उसका एरिया आप कैसे मेजर करोगे, area worked shall be increase, कि उसका एरिया आपको पता चल जाए। बताओ भाई आंसर बताओ इसका, आंसर बताओ इसका आप लोग। तो जो पेंट करते हैं एरिया, उस पेंट का जो एरिया होता है किसी सरफेस में, वह आपका समथिंग नियर अबाउट कितना होता है, यह आपका नियर अबाउट बेटा 14% होता है। इस चीज को याद रखना, कितना होता है, 14% आपका होता है। वेरी गुड बेटा। चलो, Which of the following specification are not correctly correct with reference to a brickwork? Brickwork के लिए कौन सा आपको करेक्ट नहीं है? Brickwork shall be done in such a way that all joints are full of mortar, all joints of full of mortar, ठीक है, सभी जॉइंट्स पूरी तरह मोर्टार से भरी हों, ठीक। For all exposed brickwork, double scaffolding having two sets of vertical supports shall be provided. Brick required for brick masonry with mud mortar need not be soaked. बताओ भाई आंसर क्या होगा इसका, आंसर बताओ इसका, आंसर बताइए आप लोग इसका भाई, क्या होगा इसका आंसर। भैया देखो पूछ क्या रहा है, नॉट करेक्ट, कौन सा सही नहीं है ये पूछ रहा है, ठीक है। तो brick work all done in such a way that joints are full of mortar, सारे जॉइंट्स जो भी जॉइंट्स होते हैं ब्रिक वर्क में वो पूरी तरीके से मोर्टार में भरे जाते हैं, ये तो बिल्कुल सही है, सही है, बिल्कुल सही है। चलो इसका मतलब for all exposed brick work double scaffolding having two sets of vertical support shall be provided. भैया स्कैफोल्डिंग में के केस में जो आपको क्या सपोर्ट्स में दो जो है सपोर्ट्स आपको लगाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है आपका।
Brick work required for brick masonry with mud mortar need not be soaked. ये बताओ मड जो होती है आपकी, क्या मोटार, मोटार के वाटर जो आप मिक्सर होता है उसके वाटर को सोक करती है क्या? नहीं करती। इसका मतलब ये भी सही है, इसका मतलब नन ऑफ the above, कोई आपका आंसर गलत नहीं है। ठीक है, इसका आंसर किसके साथ चला जाएगा? डी ऑप्शन के साथ आपका चला जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The nominal load lift, nominal load and lift allow for earthwork in excavation of foundation. भैया कोई भी फाउंडेशन है, ये यहाँ से आपने इस मिट्टी को खोदा और यहाँ से ले गए कितना, ये आपको, ये आपको क्या कहलाता है, ये डिस्टेंस जितनी ले जाते हो ये लीड कहलाता है। कितनी होती है ये, ये आपकी कितनी होती है बोलो भाई, ये, ये आपकी 30 मीटर होती है लीड की डिस्टेंस। ठीक, और ये जो जितनी डिस्टेंस पे इसको लेके जाके आप लोग पोर्ड करोगे, यहाँ पे डालोगे, ये डिस्टेंस कितनी होती है 1.5 मीटर। ये कित-, क्या कहलाएगी आपकी, यह आपकी लिफ्ट कहलाएगी। इसका आंसर किसके साथ चला जाएगा, 30 मीटर एंड 1.5 मीटर के साथ चला जाएगा। चलो, which method of depression is suitable for finding depression of building having life 100 year. 100 year के लिए आपको कौन सा मेथड सुटेबल है, बोलो भाई, आंसर बताओ इसका, आंसर बताओ। तो ये आपका सबसे सुटेबल मेथड होता है डिप्रेशन का, वो आपका कौन सा मेथड होता है, स्ट्रेट लाइन मेथड आपका सबसे सुटेबल होता है। बताओ भाई, ये रहा next question. For 1 cubic of cement concrete proportion with stone chips, one for one the required number of cement bag. तो जो cement, number of cement bag कैसे निकालते हो, number of cement bag, cement bag कैसे निकालते हो आप लोग बेटा, volume of, volume of cement, volume of cement upon volume of one bag, volume of one bag, one bag, इसको आप लोग इस तरह निकाल लोगे। ठीक है, इस तरह इस फॉर्मूले का you, use करके आप लोग इसको निकाल लोगे। ठीक है, चलो, तो इसमें कितने आएँगे समथिंग, बोलो भाई, कैलकुलेट करके बताओ जल्दी से, बोलो भाई कैलकुलेट करके बताओ इसको, बोलो भाई कैलकुलेट करो जल्दी से इसका आंसर बोलो। 1 क्यूमेक है तो 1 क्यूमेक को जब आप चेंज करोगे लीटर में तो 1000 लीटर आ जाएगा। ठीक, 1000, इसका वॉल्यूम सीमेंट का कितना हो जाएगा 1.5 अपान ये कितना हो जाएगा, ये 35 इंटू थ्री पॉइंट फाइव, इसको कैलकुलेट कर लेना। जब इसको कैलकुलेट करोगे तो ये आंसर आ जाएगा आपका 6.35। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इन टिपिकल कह रहा है, in typical compaction curve is indicated in diagram points A and B have densities, choose the most appropriate statement from the following. Most appropriate statement क्या है, तो ये बताओ, ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ए, ये ड्राई कंडीशन में है, ये ड्राई कंडीशन में पॉइंट है, तो soil at A will have same swelling and shrinkage potential as same point B. तो ये बिल्कुल सही बात है कि ये जो, अ, पॉइंट ए है ये ड्राई कंडीशन में ज्यादा जो है आपकी स्वेलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स इन, अ, इसके उस कंपैरिजन में मोस्ट, अ, वाटर कंटेंट के कंपैरिजन में प्रेजेंट करती है। इसका मतलब आंसर मुझको तो यही पहला वाला ही सही लग रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहला आपका सही हो जाएगा। चलो स्टूडेंट, ठीक है स्टूडेंट, तो आपको मिलते हैं कल सुबह। आपको ध्यान रहे कल सुबह आपको 6 बजे एक मैराथन सेशन है, 6 बजे से 9 बजे तक आपको बहुत ही अच्छा थ्योरेटिकल सेशन मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग जुड़ना ना भूलें, mp sub engineer का स्पेशल टारगेट करते हुए, mp sub engineer को टारगेट करते हुए जेई को, ठीक है। तो जिन्होंने भी इस कोर्स को अगर परचेज नहीं किया है तो समझ लो उसकी 2022 में जॉब नहीं लगने वाली। अगर आपके पास हिम्मत है कुछ करने की तो इस कोर्स की जो है आप लोग परचेज करिए, ठीक है। और 8 से 10 घंटे आपकी कंटिन्यू 50 दिन का कोर्स है, तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा बेटा इस कोर्स को लाइक एंड शेयर करिए। और सुबह, कल सुबह 6 से 9 और शाम को, शाम को 6 बजे, ठीक है, आपकी मैराथन क्लास है, तो आप लोग जुड़ना ना भूलें, ठीक है स्टूडेंट। मिलते हैं आपको कल जो है नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much all of you.